हेलो दोस्तों काई सब्सक्राइब आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं परस्णावली 1.4 प्लास 9 की संख्या पदती पहला सवाल यह है कि उत्रोतर आवर्दन करें के संख्या रेखा पर 3.765 को देखिए 3.765 गड़ित का रूल होता है 3.5 के आगे की संख्या को एक एकाई के रूप में पढ़ना ना कि आप इसे 3.765 के रूप में पढ़ सकते हैं आप 3.765 के रूप में ही पढ़ेंगे तो आपका पहला सवाल है अब आपको संख्या रेखा पर 3.765 को दर्शाना है तीन से बढ़ी है 765 मतलब यह संख्या 3 से बढ़ी है और 4 से छोटी है तो इसको 3 और 4 के बीच में परदरसित करना है तो मैं एक लाइन खीच लेता हूं एक तरफ लिका तीन एक तरफ लिका चार अब इसको हम दस भागों में बाढ़ना है पहला दूसरा तीसरा चौथा पांचवाँ छटवाँ साथवाँ आठवाँ नौवाँ दसवाँ अब इसको पॉइंट के रूप में लिखना है है तीन पाइंट वन फिर तीन फोर दीन फोर एंट फाइफ शेंटीन पोउंट सेवें 3.8 फाइट न die लदनाएँ सुरी यहां तक है और बस हो गया आपका यह आता है फॉर ठीक है तो आप देख रहे हैं कि 3.765 पहली संक्या 3.7 आ रही है पॉइंटी के बाद तो 3.7 अब यह जो संक्या यह 3.7 से बड़ी है और 3.8 से छोटी करें यानि कि और इसके बीज में हमारी 3.76प संफ sms क आय लगी तो दोस्तों पर इसको ऐसेर ले पर और इसके तो भी से नवीज में भी एक लाइन खीज देते हैं कि फो आप क्या लिखती है 3.7प और इसको अगर 6 7 8 9 और 10 यह होगा तीन पॉइंट 8 ठीक दो तो तीन पॉइंट साथ के बाद अब आप दो संख्यां करेंगे तो क्या आएगा 3.71 3.72 3.73 3.74 3.75 3.76 3.77 3.64 3.69 उन्हाची के बाद अच्ची आताके आता है क्यों नहीं आता है इसलिए तो 3.80 बढ़ा दोंगे तो यह अच्ची हो जाएगा ठीक है ठीक है दोस्तों तो अब अगर आप देखो तो इन सब के बीच अगर आप पॉइंट हटा देते हो तिन सो गत्र तिन सो बात तो तिन सो तियस्तर आते हैं इसलिए पॉइंट लगा करें और पॉइंट के बाद0 बढ़ा है जadors ज़ितने मरगी हों उतने ज Ainक को बढ़ा है ज़ी ंपाना 10 story.00 के बीच के आ रहा है वह कैसे अ चीन पॉंट साथ चैंट पर और sausage कापर है यहां है इस आख और तीन पॉंट-साथind और गदीच कर ऴ या संख्या बड़ी है तो यह आगे 5 लगा हुआ है और 3.77 मतलब 3.77 और यह है 3.7 और 6.5 अगर इन संख्याओं को बढ़ाते हैं जले जाए 65, 66, 68, 69, 70 तो क्या हमारी आएगे 3.7 और इसका सी साथ और जीरो अगर लास्ट में बढ़ा रहते हैं तो इसमें आप पॉइंट के बाद में हर किसी के आगे 0 बढ़ा सकते हैं तो इसी तरीके से 3.76 मतलब 3.76 और 3.77 अगर इसके आगे यह जीरो आगर आप बढ़ा देते हैं तो 3.760 और मैं आपको पढ़ने के लिए बतना हूं आपको इसे बोलना नहीं और 3.770 के बीच की कौन सी से आएगी 3.765 आएगी न तो इसलिए 3.765 इसके बीच में आएगी यहां से 0 अटा दिया बस ऐसे समझ लिया अब हम इसको जब बढ़ा करेंगे इस तरीके से तो हमारी बीच मे इसको भी 10 बाव में डिवाइड करना एक तरफ 3.76 तरफ 3.77 इसको भी दस बाव में डिवाइड करना है ठीके दोस्तों 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 और 10 तो इसको जब इसको भी 10 बावशे बाट करके हम पॉइंट के रूप में इसको निर्भीट करेंगे तो 3.76, 1, 3.76, 2, 3.76, 3.96, 3.765 3.766 3.767 3.768 3.769 ठीक है तो हमारा 3.765 कहां पर आ रहा है यह आ रहा है तो हमारी संख्या रेका पर जो इसको निरूपित करना यह यहां पर आएगा तो इस तरीके से आप बना सकते हो और पेपर में हल कर सकते हो तो आपका पहला सवाल और मैं आपको बता दूँ कि उत किसलिए होती है दोस्तों इस प्रकारिया को संख्या रेखा पर अनुवसानी आवर्ति दसंख्या को देखने में लागु किया जाता है अगर हम बड़ते हैं एपने दूसरे सवाल की बंशन यह रहा है कि 4.2 छे और इसके उपर लगावा है बार मतलब चार पॉइंट दो छे बार को दिखाना है हमको संख्या रोका पर संख्या रेखा पर चार दसमलो स्थानों तक मतलब हमें क्या दर्साना है चार पॉइंट दो छे दो छे चार दसमलो स्थानों के एक दो तीन चार हमें ये दर्साना है तो इसको दरसाने के लिए हम संख्यारेखा बनाएंगे, एक हमने संख्यारेखा, संख्या ये खीची, अब आप देख में पर देखने कि 4.26 4.26 मतलब कि यह दो है अब हमको देखना है कि 4.2 कहां यहां परा रहा है 4.26 जो संख्या है यह चार .2 से तो बढ़ी है ठीक है और दूसमय को इसको कि अलग संख्या रेखा बनानी है मैं इसको भी दस बागों में बाट लगते हैं चार पॉइंट दो और चार पॉइंट थी यह दस बागों में बट गए चार पॉइंट दो और चार पॉइंट तीन के बीच में इतनी आए जाए कि चार पॉइंट दो के बाद चार पॉइंट दो है ये चार पॉइंट दो दो चार पॉइंट दो तिन चार पॉइंट बढ़ा दीज तो क्या अगर चार पॉइंट बीस तो 4.20 के क्या बाद आएगा 4.21, 4.22, 4.23, 4.24, 4.25 तो आप यह देख लीजिए आ रहे हैं वैसे ही 4.19 और लास्ट में क्या आएगा 4.30 आएगा तो हम पॉइंट के बाद 0 बढ़ा देखें 4.30 स्वाइब 4.21 तो आपसको समझ में आ रहा है अगर आप यह समझ लीजिए तो आपसे समझ लीजिए 26 और 4.27 चार पोइंट 26 यह हमें धरसानिय जबकी 826 egili चार तो झने कि hine 4.26 से बढ़ी है लेकिन 4.27 से छुटी है वो क्यों मैं भी बता रहा है आपको है कि तो यहां पर लिख दिया मैंने 4.26 यहां पर लिख दिया चारपॉइंट 27 अब आप देख लीजिए अगर हम यहां पर 0 बढ़ा देते हैं 4.26 जीरो और यहां पर कर देते हैं यहां पर हम कर देते हैं, 4.270, मतलब समझने के लिए आपको बता दो, 4.260, 4.270, इसके बीच में निकान लिए तो क्या आएगा, 4.260 के बाद, 4.261, 4.262, 4.236, 4.264, इसी तरीके से यहां पर आएगा, इसको हम जब 10 बागों में बाटेंगे, यो इसको तस वागम में बाटेंगे तो क्या आएगा माली जी यहाँ पर 0,260 होगा 4.261 4.262 4.263 या 2.6 है तो 2.6 के बाद फिर से 1 से सुरू कर दो 4.261 4.262 4.263 4.264 4.265 4.266 4.267 4.267 8 1 2 3 4 5 6 7 8 और 4.262 6 2 2 6 2 2 6 9 269 के बाद 270 अगर आप यहाँ जीरो बढ़ा लेते हो ठीक है तो क्या होगे हमारा अब 4.262 देखनी है कहाँ पर है 4.262 हमारा यहाँ पर है और 4.262 से 4.262 6 जादा है और 4.263 से कम है तो हम यहाँ पर फिर से बना लेते है ठीक है दोस्तों और जब यहाँ पर बनाते हैं तो हम क्या करते हैं यहाँ पर बना लिया ठीक है दोस्तों और यहाँ पर बनाने के लिए वाद हमने क्या लिए 4.262 2.262 और 4.263 इनके बीच में आप जैसे मैंने पहले एक जम्पल बताए हैं वैसे आप देख लीजिए 0 बढ़ा के आप कर लीजिए और नहीं तो आप मैं ऐसे आपको समझा देता हूं दोस्तों 10 बागों में वाजित हो गई 4.262 1 4.262 2 4.262 1 2.262 3 4.262 4 4.262 5 4.262 6 4.262 7 4.262 8 4.262 9 ठीक दोस्तों समझा अब आपको देखना कि 4 2.262 चाहां मिला यह मिला 4.262 6 मतलब हमारी उत्रोदन आवर्दन इस प्रकरिया में 4.262 6 चाहां पर निरूपित होगी तो आप इस प्रकार से इस कुष्टन को भी हल कर लेते हैं अगर वीडियो अच्छे लगी हो तो प्लिश वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरू करिएगा और अपने दोस्तों के साथ मीं सेयर करिएगा वो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा मै अब मिलते हैं अगले वीडियो में प्रिशनावली 1.5 जबर दे सुरुआज के साथ तो दोस्तों थैंक्स पर वाचिंग दिस वीडियो है वे नाच दे